हेलो दोस्तों, मैं harshita और आप देख रहे हैं twins my world care. Thumbnail देख के जो भी लेडीज़ यहाँ पर आई हैं, मैं डेफिनेटली उनसे सारी बातें खुल के करना चाहती हूँ। पहले मुझे ये लगता था कि ये टॉपिक जस्ट एक टैबू है, बट मुझे लगा कि इस टॉपिक को भी इग्नोर करना सही नहीं है, क्योंकि डे टू डे लाइफ में हमें ये प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है बहुत सारी लेडीज़ के, और वो शर्म के मारे किसी से कह भी नहीं पाती। तो क्या-क्या ऐसे कारण हो सकते हैं और कारण भी हो सकते हैं, और दूसरा उनको हम लोग निजात कैसे पा सकते हैं, क्योंकि कई बार ऐसी होती है कि चीज़ें बहुत छोटी होती हैं, कभी हमें लगता है कि शर्म के मारे हम बोले ना बोले और वो बढ़ती चली जाती है। तो आपको छोटी-छोटी बातों का ख्याल रखना है जिससे कि आप इस प्रॉब्लम से निजात पा सकते हैं। सबसे पहले, जैसे कि बहुत सारे अगर लेडीज़ हैं तो कभी ऐसा होता है कि उनको इस तरह की अगर चीज़ें होती हैं उनके साथ तो उनको बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी लगती है। लेकिन एक्चुअल बात ये होती है कि जो अगर जहाँ से fart होती है, जैसे आपको पता है, वहाँ हमारी कंट्रोलिंग मसल होती है, वहाँ हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन जो अगर Vaginal fart होती है, जो कि सुनने में भी अच्छी नहीं लगती है, इनफैक्ट हम लोग सोचते हैं कि किसी ने सुना तो नहीं, या खुद भी बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी महसूस होती है, तो उस केस में क्या होता है, वो इसलिए कंट्रोल नहीं होता है क्योंकि वहाँ कंट्रोलिंग मसल्स होते ही नहीं हैं, इसलिए हमें इतना ज़्यादा शर्मिंदा लगता है। तो ये चीज़ों को हम लोग कैसे निजात पा सकते हैं? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, जो हम लोग खाना खा रहे हैं तो हमारे कुछ भी जो फूड भोजन होते हैं उससे हमें जितना भी डाइजेशन का जो काम होता है, तो हमारी डाइजेशन अच्छी होगी या बुरी होगी वो सब कुछ हमारे फूड से डिपेंड करती है। जिस तरह के फूड अगर हम लोग खाएंगे उस तरह के हमारे रिजल्ट्स होंगे और वो हमारे हेल्थ पे भी वो सारी चीज़ें दिखाई देंगी। और कई बार ऐसा होता है कि हम लोग बहुत सारी ऐसी चीज़ें खा लेते हैं जिसका कहीं ना कहीं गैस से कनेक्शन होता है। लाइक अगर आप बहुत ज़्यादा सेम का सेम फली जो होती हैं, बीन्स होती हैं, गोभी होती है, अगर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, छोले खा रहे हैं, मूली खा रहे हैं, तो ये सारे जो प्रोडक्ट्स होते हैं, ये सारे जो वेजिटेबल्स होते हैं, वो आपको पेट में गैस क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर आपको इस तरह की, अगर आपने डाइट खा ली, मैं ऐसे नहीं कहूँगी कि आप ये सारी चीज़ें छोड़ ही दो, अगर आपने खा ली तो आप थोड़ा सा हींग ज़रूर खा लीजिए, अजवाइन भी थोड़ा सा आप ले सकते हैं, जैसे कि आपके किचन में अवेलेबल रहता ही रहता है, तो आपको थोड़ा सा अजवाइन लेना है, अजवाइन को भी आप गर्म पानी के साथ खा सकते हैं। तो आपकी जो गैस बनने की जो प्रोसेस है, जो कि आपको ये सारे जो फूड आइटम्स है आपको गैस बन रहे हैं, वो सब रिड्यूस होगा, तो ये सारी प्रॉब्लम होगी नहीं और आपको शर्मिंदगी होने की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर ये भी होता है कि आप अपने रेगुलर जो आपकी दिनचर्या है उसमें आप कितना ज़्यादा एक्सरसाइज को महत्व रखते हैं, योगा आपके लिए कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर बहुत सारे लोग किसी भी तरह की मतलब फिजिकल एक्टिविटी कर रहे हैं, मैं घर की बात नहीं कर रही हूँ कि घर के काम आप कर रहे हैं, हाँ उससे भी आपका बहुत ज़्यादा वेट लूज होता है, आपके जो डाइजेशन होते हैं वो भी बहुत ज़्यादा ही होते हैं, क्योंकि डिपेंड करता है कि आप कितने ज़्यादा एक्टिव हैं। लेकिन अगर मैं पर्टिकुलर अगर योगा की बात करूं तो योगा में भी एक आसन है जिसे हम लोग कहते हैं पवन मुक्तासन। तो अगर आप पवन मुक्तासन डेली अगर प्रैक्टिस करते हैं, मतलब जो उसकी ड्यूरेशन होती है पाँच दस मिनट, अगर आप योगा में इस पोर्शन को, ये जो आसन है उसको अगर डेली प्रैक्टिस करते हैं तो आपको गैस की भी समस्या नहीं होती है और आपको शर्मिंदगी नहीं झेलनी पड़ती है। हाँ, लेकिन आपके शरीर में एक्टिवनेस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप घर के काम कितने फुर्तीले से करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन अपने लाइफ में आप एक्सरसाइज को और जैसे योगा है इस प्रैक्टिस को बिल्कुल भी मत छोड़िए। अगर आप करते हैं तो करते रहिए, क्योंकि इससे आपकी जो डाइजेशन है वो भी काफ़ी इंप्रूव होती है। और योगा की जस्ट मैंने एक आसन की बात की, अगर योगासन में आप अगर दो तीन चीज़ें और करिएगा, लाइक कपालभाति करिएगा या फिर आप अनुलोम विलोम करिएगा या फिर आप साइकिलिंग कर सकते हैं, बहुत सारे ऐसे आसन होते हैं तो जिससे कि जो आपकी बॉवेल मूवमेंट है वो काफ़ी अच्छी बनी रहेगी, जिससे कि गैस नहीं होगी। तो गैस इतनी ज़्यादा नहीं होगी तो ये सारी चीज़ें का भी प्रॉब्लम मतलब ख़त्म हो जाएगा, आपको शर्मिंदगी उठानी नहीं पड़ेगी। तो अगर इस तरह की चीज़ें आपके साथ हो रही हैं तो इसे एक टैबू मत मानिए। ये वीडियो बहुत ही हिम्मत के साथ बना रही हूँ, मुझे लगा कि ये एक जेन्युइन प्रॉब्लम है, इसके ऊपर वीडियो बनानी चाहिए। तो मेरे इस एफर्ट को एक लाइक तो बनता ही है, मुझे पूरा विश्वास है आप लोग लाइक ज़रूर करिएगा और लाइक के साथ साथ सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। और आप लोग बहुत ज़्यादा कंजूसी कर रहे हैं सब्सक्राइब करने में, मैंने देखा है आप लोग वीडियोस देखते हैं सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो प्लीज़ मेरे एफर्ट को एक बार एक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तीन चीज़ ज़रूर कर दीजिएगा, तो ही मैं समझूंगी कि आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छी लगी। Thank you so much for watching twins my world care.